समाजवादी पार्टी से बहुजन समाज पार्टी के अलग होने पर केंद्रीय मंत्री और लोक जनशक्ति पार्टी के सुप्रीमो रामविलास पासवान ने मायावती पर हमला बोला है। उन्होंने बहुजन समाज पार्टी के सुप्रीमो पर हमला बोलते हुए कहा कि राजनीति कोई बच्चों का खेल नहीं होता है। पासवान ने उल्टा चोर कोतवाल को डांटे वाली कहावत का ज़िक्र करते हुए कहा कि मायावती कहती है कि यादवों ने बसपा को वोट नहीं दिया। अगर यादवों ने मायावती को वोट नहीं दिया तो उनकी पार्टी के पास इतनी सीटें कहाँ से आ गई। केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने कहा कि जिनको पाँच सीटें मिली है, शिकायत तो उन्हें करनी चाहिए थी। दलित वोट बैंक ट्रांसफ़र नहीं हुआ, उल्टा ये हुआ कि जिस पार्टी की पहले शून्य सीट थी, अब उसके पास दस सांसद हो गए। इसके बाद भी वो पार्टी सवाल कर रही है। पासवान ने कहा कि वो भविष्यवाणी करते हैं कि अगले चुनाव में बसपा की दुकान बंद हो जाएगी। लोक जनशक्ति पार्टी के सुप्रीमो रामविलास पासवान ने कहा कि ये सब लोग घबरा गए हैं, मायावती का दलित वोट भी भाग गया है। पासवान ने कहा कि वो जल्द ही यूपी में रैली करेंगे क्योंकि मायावती ने दलित एक्ट खत्म करने का आदेश दिया था। वहीं केंद्रीय मंत्री ने कहा कि आरजेडी जो कल तक नीतीश कुमार को पलटूराम कहती थी, आज सब गले मिल रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगले पाँच साल में इस देश के मुसलमान भी समझ जाएँगे कि एनडीए ही उनके हितैषी है। तब जात पात और मज़हब की दीवारें टूट जाएगी। अंत में रामविलास पासवान ने कहा कि इस बार के चुनाव में उन्होंने कह दिया था कि 2019 में पीएम पद की कोई वैकेंसी नहीं है और हुआ भी वो ही। एनडीए को प्रचंड बहुमत से जीत मिली।